Hello students, welcome to atp star Kota. तो यार जैसा कि मैंने आपसे प्रॉमिस किया था कि एक सीरीज में आपके लिए लेके आने वाला हूं जिसमें मोस्ट एक्सपेक्टेड और प्यारे प्यारे क्वेश्चंस की प्रैक्टिस हमने करें, हम करेंगे। तो पिछले वीडियो में यार आपने, आप में से बहुत सारे स्टूडेंट ने बोला था कि सर कोऑर्डिनेट ज्योमेट्री का एक सुंदर सा लाजवाब सा क्वेश्चन हमारे लिए लेके आइए। तो वही बच्चों मैं आज आपके लिए एक बहुत ही खास स्पेशल सा क्वेश्चन जो वो लेके आया हूं। और अगला आपको most expected question, most repeated question कौन से चैप्टर में चाहिए जो कि जेईई में पूछा जा सकता है, वो यार मेरे को कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, ताकि वही सेम चैप्टर का क्वेश्चन मैं आपके लिए लेके आ सकूं। तो यार देखो यहाँ पे जो एक क्वेश्चन लिखा हुआ है, क्वेश्चन में बोला गया है कि tangents are drawn to a parabola this and this intersect at this, then find the slope of the directrix of parabola. यार एक चीज लेकिन मैं आपको जरूर बोलना चाहूंगा कि भाई इस वीडियो, इस, अ, प्रॉब्लम का सॉल्यूशन बताने से पहले मैं आप चाहता हूं कि यार एक बार आप वीडियो को पॉज जरूर करें और खुद से आप इस क्वेश्चन को एक बार ट्राई करें, क्योंकि जब तक आप क्वेश्चन को बेटा खुद से ट्राई नहीं करोगे तब तक आप उसकी खूबसूरती को कभी पहचान नहीं पाओगे। तो यार एक बार आप पहले इसको खुद से ट्राई कीजिए और अगर आपसे होता है तो बहुत अच्छी बात, आप देखो कि आपने उसमें कितना टाइम लगाया है, क्या अप्रोच की है। अगर नहीं भी होता तो कोई बात नहीं है, आप एक आज बहुत ही नई सी चीज, अच्छी सी चीज, लाजवाब सी चीज, एक सुंदर सी प्रॉपर्टी सीख के बच्चों आज के सेशन में जाने वाले हो। ठीक है, तो आप वीडियो को पॉज करो और उसके बाद में खुद से ट्राई कीजिए, नहीं होता है उसके बाद में आइए यहाँ पे सॉल्यूशन जो उसको बच्चों हम देखते हैं। और यार ऐसी सुंदर सुंदर सी प्रॉब्लम आपके लिए लेके आता रहूंगा, तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लेना ताकि आपको नोटिफिकेशन मिल सके कि सर की अगली प्रॉब्लम जो वो आ चुकी है। चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इस प्रॉब्लम की खासियत क्या है, कौन सी ऐसी चीज है जो इस क्वेश्चन को थोड़ा सा खास बना रही है। यहाँ पे देखो, पहले हम क्वेश्चन की बात की बात करेंगे, पहले आपको मैं वो प्रॉपर्टी सिखा देता हूं। अगर वो प्रॉपर्टी आपको पता है तो विद इन 5 टू 10 सेकंड का ये क्वेश्चन है। अगर वो आपके माइंड में नहीं आती है, अगर वो आपके जहन में नहीं आती है, तो डेटा यार यहाँ पे इतना कम दिया हुआ है कि आप लगे रहोगे लगे रहोगे लेकिन क्वेश्चन को सोल्व नहीं कर पाओगे। तो चलिए देखते हैं बच्चों, मैं एक नॉर्मल से किसी एक दूसरे parabola की बात कर लेते हैं, इसको छोड़ते हैं अभी, इसको एक बार के लिए भूल जाते हैं और एक parabola की बात कर लेते हैं y square is equal to four x type के parabola, क्योंकि ये अपना पसंदीदा parabola होता है, जाना पहचाना parabola होता है जिसकी टर्मिनोलॉजी आपको पता होती है, तो जो आपको पता है उसी से शुरुआत करते हैं। ये भाई एक जो parabola होता है ना सर, ये जो parabola होता है, इस parabola में अच्छा किस किस की बातें कर रहा है, दो पॉइंट्स पे टेंजेंट की बातें कर रहा है। चलो ये दो पॉइंट्स पे हमने यहां पे ऐसा कहीं मान लिया कि भाई ये टेंजेंट है, ये एक पॉइंट ए मान लिया, इसके कोऑर्डिनेट्स टी वन, बी के coordinate T two. I hope T one T two का मतलब तो आपको पता होगा कि eighty one square comma two eighty one and eighty two square comma two eighty two. आपको यार ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो भी निकालना आता है।
बताना कितनों को आता है, झूठ मत बोलना। गोवा रूल से निकालते हैं डायरेक्टली, यानी कि जो यहाँ पे एक्स कोऑर्डिनेट है उसका अरिथमेटिक मीन ले लो, जो वाई कोऑर्डिनेट है उसका ज्योमेट्रिक मीन ले लो। तो वहाँ से बच्चों ये जो आपके पास में पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आता है, ये आता है A T one T two into में ये क्या होता है A T square comma two eighty. तो टू एटी वन और टू एटी टू का अरिथमेटिक मीन अगर बच्चों लोगे तो ये आता है ए इंटू में T one plus T two. चलिए ये इसका पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गया। ठीक है सर, ये सब बातें तो पता है, लेकिन इसका इस क्वेश्चन से क्या लेना देना है? चलिए क्वेश्चन से क्या लेना देना है उस मुद्दे पे आता हूँ मैं भी। ये जो यार इसको देखना ध्यान से, मैं यहाँ पे पॉइंट भी लिख देता हूँ, A T one square comma two eighty one, ये लिखा हुआ है बच्चों A T two square comma two eighty two. अच्छा सर, यहाँ पे जो वाई कोऑर्डिनेट है ना, वाई कोऑर्डिनेट वो इन दोनों का अरिथमेटिक मीन है। अरिथमेटिक मीन का मतलब सर मिड पॉइंट भी तो बोल सकते हैं, बिल्कुल बोल सकते हैं। यानी कि जो ए और बी पॉइंट का जो भी मिड पॉइंट होगा उसका एक्स कोऑर्डिनेट कुछ ना कुछ होगा और उसका वाई कोऑर्डिनेट जो है वो ए इंटू में T one plus T two होगा। इतनी बात समझ में आती है कि इन दोनों पॉइंट को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है उसका मिड पॉइंट जो होगा उसका वाई कोऑर्डिनेट ए इंटू में T one plus T two रहेगा। और ये जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आया था इसका वाई कोऑर्डिनेट भी ए इंटू में T one plus T two है। इसका मतलब मजेदार बात क्या है कि एक ऐसी, ऐसे दो पॉइंट हैं जिनके वाई कोऑर्डिनेट सेम है। अच्छा, वाई कोऑर्डिनेट सेम होने का मतलब क्या है कि वो लाइन जो है वो एक्स एक्सिस के पैरेलल है। इसका मतलब समझ पा रहे हो कि अब मैं इस चीज को जनरलाइज करके बोल सकता हूँ कि कोई भी parabola ले लो, दुनिया का कोई भी parabola आप ले लीजिए, चाहे इसकी शक्ल दिखने में ऐसी ही क्यों ना हो, और इस parabola के बारे में मैं एक राय दे दूँगा, अपनी एक रिजल्ट दे दूँगा कि यहाँ पे अगर किसी भी दो पॉइंट्स पर आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो, किसी भी दो पॉइंट पे अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो तो उसका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है और ये जो दोनों पॉइंट थे इनका, इसका जो मिड पॉइंट है, इनको ज्वाइन करने वाली जो लाइन होगी ना, इनको ज्वाइन करने वाली जो लाइन होगी ना, वो हमेशा parabola की एक्सिस के पैरेलल होगी। समझ में आए बात? फिर से सुन लो ध्यान से, बहुत ही इंपॉर्टेंट और खास बात है बच्चों। क्या बोला? अगर किसी भी parabola के दो पॉइंट पर अगर आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो तो उन टेंजेंट्स का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है उसको और उन दोनों पॉइंट के मिड पॉइंट को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है वो लाइन इस parabola की जो एक्सिस होती है, parabola की जो एक्सिस होती है उसके पैरेलल है।
या फिर इसी को दूसरी भाषा में भी बोल सकता हूं कि इन दोनों टेंजेंट्स का जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है और इन दोनों पॉइंट का जो मिड पॉइंट है, इसको ज्वाइन करने वाली जो लाइन है वो डायरेक्ट्रिक्स के परपेंडिकुलर है। आ रही मेरी बात समझ में? चाहे इस लाइन को एक्सिस के, अरे यार अगर पैराबोला की एक्सिस के पैरेलल कोई लाइन है तो क्या उसकी डायरेक्ट्रिक्स के परपेंडिकुलर होगी क्या? जी सर बिल्कुल होगी। तो ये लीजिए आपका सवाल यार खत्म हो चुका है। ए पॉइंट आपको वन कोमा टू दे रखा था, बी पॉइंट आपको फाइव कोमा एट दे रखा था, क्या इन दोनों का मिड पॉइंट निकाल सकता हूं? बिल्कुल निकाल सकते हो सर। तो मिड पॉइंट बताइए ना क्या आएगा? मिड पॉइंट आ रहा है इसका four comma five, sorry sorry three comma five, three comma five जो इसका मिड पॉइंट आ रहा है। इसका जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है, ये मिड पॉइंट है थ्री कोमा फाइव, इसका जो point of, sorry point of intersection दोनों का है वो है माइनस वन कोमा एट। क्या इनको ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप निकाला जा सकता है? बिल्कुल निकाला जा सकता है। इस लाइन का स्लोप क्या होगा? Five minus eight upon three plus one, तो ये आ रहा माइनस का थ्री बाई फोर। अगर मैंने कैलकुलेशन सारी सही की है तो वन कोमा टू था, फाइव कोमा एट था, eight plus two five, five plus one six, three, three, five minus one eight, सब ठीक है। Five minus eight and three plus one, minus three by four. इन दोनों पॉइंट्स को का मिड पॉइंट और जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन था उनको ज्वाइन करने वाली लाइन का स्लोप है। यस और नो? तो आपको डायरेक्ट्रिक्स का स्लोप पूछा, तो अभी तो मैंने बोला कि इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है वो डायरेक्ट्रिक्स के परपेंडिकुलर होती है, और अगर एक लाइन का slope minus three by four है तो उसके परपेंडिकुलर लाइन का स्लोप क्या होगा? तो वो होगा फोर बाई थ्री। यही बच्चों इस प्यारे से क्वेश्चन का फाइनल आंसर है। तो नई चीज सीखी कि नहीं? नई चीज सीखने को मिली कि नहीं? फिर से एक बार और बता दूं लास्ट में जाते जाते कि अगर एक पैराबोला के किसी भी दो पॉइंट पे आप टेंजेंट ड्रॉ करते हो तो उस टें, दोनों टेंजेंट्स का पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन और जो वो दोनों पॉइंट ऑफ कांटेक्ट थे उसका मिड पॉइंट, इन दोनों पॉइंट्स को ज्वाइन करने वाली जो लाइन है वो पैराबोला की एक्सिस के पैरेलल होती है, या ऐसा बोले कि पैराबोला की डायरेक्ट्रिक्स से परपेंडिकुलर होती है, दोनों सेम बातें हैं। तो यार ये बात अपने जहन में बैठा लो। अभी तक जेई में इससे रिलेटेड सवाल नहीं पूछा गया, बट मेरी गट फीलिंग है पूछा जा सकता है। अगर आपको ये प्रॉपर्टी ध्यान है तो आप देख पा रहे हो थर्टी सेकंड में आप मैक्सिमम थर्टी सेकंड में क्वेश्चन को सोल्व कर दोगे। अगर नहीं है तो आपने सोल्व करके देखा ही होगा कि कुछ आना जाना है नहीं, बहुत टाइम टेकिंग जो है वो आपके लिए हो जाएगा। ठीक है बच्चों, तो यार आई होप आपको मजा आया होगा। अगली आपको कौन से बच्चे कमेंट सेक्शन में जरूर बताना, और इसके अलावा भी यार पूरी की पूरी फॉर्मूला शीट और इसके अलावा भी और भी बेहतरीन सारे बहुत सारे क्वेश्चन अच्छे अच्छे जो है वो हम टेलीग्राम ग्रुप पे भी डालते रहते हैं, तो उसको भी जल्दी से ज्वाइन कर लीजिए। नीचे मैंने डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया हुआ है, और चैनल को यार सब्सक्राइब कर लेना ताकि जैसे इस टाइप की प्रॉब्लम आए सबसे पहले आप तक पहुंच सके। ओके स्टूडेंट्स, मिलते हैं फिर अगले वीडियो में। Best of luck.